इनने के पार्थिंगे ना 173 अच्छला इंद गोशीन वंद एडई ले विट्टिटें और स्टूटन्ट था नमक्के वंद बंद मेसेच्च पनी सुन्नागा तो अनाल 173 कोशेंच इला इनने के रुखो इद रम्ब सिंपूला ना वरु केल विदे इननने के पार्थिंगे ना the magnetic force per unit length right magnetic force per unit length अना wire carrying a current of 10 ampere 10 ampere current वंद पोथ making an angle 45 degree with the directions of the uniform magnetic field of 0.2 tesla उरम्म सिंपूल दा इनने वरु current carrying conductor रुख अन्द गरंड केरिंड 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 let me say, इबढ़ी दा वंद विडे विडे रिक्केन वत्चको the wire वंद चरंड पोथ current विडे अन्ड पोथ 10 ampere comme we will कुड़ थिरु कारुआ सरिया so making an angle 45 degree let us assume magnetic field विडे विडे पोथ इबढ़ी इदर this way क्रंड को magnetic field इरुकक कोडिया angle वंद नमU एनना उरु करंटिक केरेंग कंडेक्टर नम्म magnetic field इले ब्लेस पोनने पोदु अंदे एड़ित्ति ले उरु force क्रिया टावको अंदा force नम्म रुम्ब आलड़का वंदु define पने रुपो एबडी सेले रुपों f which is equal to bill अबडी नहीं सौनन उल्या जो b i l sin theta so angle between them so नम्मक्क दरिएंग करंटिको अंदा magnetic field इक रुपको डिक कोड़िए angle दा sin theta so इंगी केरी वील एनना केक्कराएंगा force per unit length केक्कराएंगा so f divided by length which is equal to b i sin theta उनने ले इंद यल्ले इंग वंदे रुपोड़ोदा स्वरिया if I do so force per unit length by sin theta b n magnetic field नम्मक्क केल वीले कुड़ुथे रुपको 0.2 0.20 and the current इंद रुपको 10A 0.2 into 10 इंद टू था then we have sin theta so sin 45 degree इंद रुपको sin 45 degree is nothing but 1 by root 2 अपको इद इद माटिले बपनमपोद 2 अधे नद रुपको 1 by root 2 so we can represent this यबटी नम्मो easier represent पणनेटव पोईड़ ला so इद द नमक्क कोंद रिक्वको कोड़िया answer so force per unit length नद नाद newton per meter दा इद नमुडिया unit नम्मो पाख्करो रुपवी simple आन विड़ुप्राप्लम्त पोरुमेया पारंग doubt एद ना एरिंदध अपड़ी नम्मरकाम कमन पणनेग conceptual video नम्मा already post पणनेगको अधे ये रफ़र पन्नी पात्तु कोंग thank you help this with a smile